प्रोडाम देख रे सारे दर्शका निगास वागता जी जेकर तुसी भी इमिग्रेशन सलाकार हो या बीजा एक्सपर्ट हो तुसी भी साधे शोदे बिच पार्टी स्पेट करना चांदे हो तसा नूग कॉल कर सकते हो नंबर है डबल नाइन डबल फॉर डबल जिरो थी सिक्स नाइ नंबर एक वार फिर तो नोट कर लो नेडिन वेक सुच ताली जीरो जुरो तिन सोनत स्विकाल जी स्वागर तो हड़ा सारे अंदर मैं प्रीट लेके हाँ से ना जी तो हटेली खास शो सो अजे और शो ते है कि जन्नी भी इंफोर्मेशन दिती जाए किते ना किते बच्चे नुका अट लग दी है गया बार बार शोज भी देख रहे ने बच्चे पर किते ना किते फिर भी थोड़ी बहुत कंफ्यूजन चेडिया हो आही जांदी है गया क्योंकि जो कर सी किसे लोकल एजेंट को चले जाने है गया कोई जो पिंड देविच बैठा है गया ते ओ देवलो कुछ होर गलना थे हैं जांदियाने सो बच्चा किते ना किते कंफ्यूज हो जांदा जा उन्हों लगदा कि अच्छा मेरे थोड़े बहुत पैसे बाच रहे ने ते मैं क्यों ना नहीं चूज करना ते बाद विच जाके बहुत सारी यां दिक्कता जेडियां ओहों फेस करनी है फैंदियाने सो इसे करके हमेशा कहने है जी एक्सपोर्ट दी सला बहुत जरूरी है गी है तो इस शोदे विच भी असी एक्सपोर्ट नो ही इन्वाइट करते हैं जीना नो इक साल नी दो साल इन्सान नी बल्के बारा बारा तेरा तेरा साला था एक्सपीडियन सुन दाए तो अज सदिनाल हून के जी लाइडमा के मिगरेशन तो मस्टर जसमीत पाटिया जी घुमेशा इस मंच ते पांच ते ने तो हनुकार बैठेक सई इंफोर्मिशन देंदी हमेशा ही कोशिश क जी आए तो चाने दानु लाइकर डिसकस करांगे जडिया वी प्राब्लम बच्चा नू फेस करने है पाहनिया वह अगे ओन वाले समय देविछ ना करने है तो वेलकम करने वेलकम एससे तो जी सवालना दा सिल्सला शुरू करां तो पहला नंबर जडे ने फ्लाश हो रहेन आफिस किते किते हैगे ने लांड मांक इमिग्रेशन दे फ्लाश हो रहेने नोट करके रखना जी तुसी नानू कॉल कर सकते हो जो भी नजदीक ऑफिस पेंदा हैगा तो हनू उत्थे तुसी जरूर विजट करो एक वरी कांसलिंग चेडिया हो हो ता जरूर लिया करो अच कि प्रॉब्लम से ते क्यों आ रही है ने है कुछ प्रॉब्लम से इतना है स्टूरेंट सुनू कि एरपोर्ट जदो सी क्रॉस कर दे हैं वो थे साड़े के इंटर्व्यू टाइप होंती है मतलब हमेशा ही होंती है चाहिए टूरिश वीज़ा ते जा रहे हुई है चाहिए इंडिया क्रॉस करते हैं पुछा है जानता कि तुसी केड़े देश चले हो केड़े वीज़ा चले हो किन्ने दिन ली चले हो और जब उसी किसे विदेश पहुंच नहीं हो थे उत्य बॉर्डर से सक्यूर्टी ऑफिसर बैठे होंते हैं वह साथे तो पुछते हैं गया है कि कि उसी किन्ने दिन ली आए हो कि पर पर्पस अधा और क्यूं आया हो तुसी फोर्ड कर सकते हो अपनी स्टैडी थे अपने टुरिजम ने आ। फोर्ड कर सकते हो तो हमेशा ही प्रोसेस रहनदा ही रहनदा है और श्टूदेंट्स कही अँवारी लाइट लेलें दे हैं प् पढ़न दे बारे यह तानों अपने college नाम नहीं पता तानों फीस बारे नहीं पता तादी उत्थे properly पुछिया जाएगा कि तुसी केडे college चाहे हो केडे course चाहे हो किन्नी fees है गी है कित्थे accommodation है मतलब कित्थे जाके तुसी दहोगे तो मैं हमेशा students दस्दा कि जुदो वो travel कर दे है सब तो ज्यादा important हो जानते हो नाथी accommodation near to the college जे तॉट accommodation सबोस्त तुसी कहने हो कि मैं पढ़ना विंट सर्च है पर रवांगा मैं Toronto that is not justified पांच कंटे तुसी रोज up-down नहीं कार सकते और जे तुसी जा रहे हो तो तो आनों near your college accommodation चाहिए गी है नहीं तब है तो आनों airport ते काफी सारे questions पुछे जा रहे ने तो नोंना सारे questions ता पता होना चाहिए first of all जेड़े सी documents लेके जाने है तो नाल वो सारे students नो त्यांच रखना चाहिए कि original islets original educational documents LOA जड़ी offer letter आई है फीर सीट आई है college तो और चेड़े भी तोड़े original document है तोड़े भाथ होने चाहिए ना की तोड़े luggage होने चाहिए है क्योंकि वो सारे documents चेक किते जानगे जो तो सी Canada पहुंचोगे फिर accommodation दा address जेड़ा तोसी किते जाके रहना है किने दिन ली रहना है और उस तो बाद की planning है और कुछ क्यूबेक चेड़े students जा रहे हैं उननों यह भी पुच्छा जा रहा है कि how you will pay your next year fees so कई वारी students कई इदा गलत आंसर दे बैठ दे कि I will work here and pay my next year fees जड़ा कि बिल्कूल भी गलत आंसर और तौन वह तो डिपोर्ट किता जा सकता है तो वापस पे जा सकता है विकाज जे तुसी अप उत्थे पढ़ना तड़ मोटिव नहीं हैगा ता फिर तौन स्टूडेंट वीजा दिता ही क्यों गया तो सारे कोई गलत आंसर देंदे हो ता फिर तानू इंटरोगेशन भी हो सकती है और तानू बोला जा सकता है कि तुसी वापस चले जाओ अपने देश तो कल भी एक स्टूडेंट सी साथे सानू नौलेज चाया कि एक स्टूडेंट मॉंट्रियल पहुंचया वों मॉंट्रियल कंटे डूर सी कॉलेज तो उन्हों उस ते बहुत ज्यादा टेरोगेशन हुई बारा कंटे एरपोर्ट ते बठाके रखेया और उस तो बाद उन्हों एंटर करना देता कैनड़ा और ए सारी मुसीबत ये तुसी नहीं वाइड करना चाहिए और तुसानू सारीयां करना दा ते होन बच्चे केडी ती आरी देनाल और तांके बाद विच होना नू दिक्कत फेस ना करनी पहाँ वे तो हाटे कोल पहुंचना केड़े केड़े डॉकुमेंट्स लेके और ते की eligibility criteria होना चाहिए तो जड़े अपकमिंग इंटेक्स है गिया हो मई ते सप्टेंबर इंट तुसी seriously अपना student visa apply करना चांदे हो और ता डेकोल आयलेट से result आ चुके है ता तुसी जल्दी तो जल्दी offer ली apply कर दो नहीं ता फिर तुसी मई और सप्टेंबर इंटेक भी मिस कर दोगे सो जड़े भी students तुन त्यारी कार रहे हैं एक तासर GIC account सारे नों पता ही है कि GIC account चे 10,200 डॉलर सानों जम्मा कराना पेंदा है जड़ा की refundable होंदा है सो जो तुसी पहुंच दे हो ता तानों 2000 डॉलर मिल जानता है और वाकी मन्थली 667 डॉलर मन्थली मिल दे रहे है इस तो आवा पूरे साल दी फीस तो आई दी रेट चे नियू ब्रूंजविक कॉम्मिनटी कॉलेज सीट अवेलेबल है गी है पॉर सप्टेमबर इंटेक जिदी फीस सिरफ 9000 डॉलर है सलाना जिरू कहलो कि पांच लखतों भी थल्ले सलाना फीस है गी है जे तुसी नियू ब्रूंजविक कॉमिनटी कॉले चाहिए जाना चांदे हो जिसी बैचलर करना चांदे हो तो प्रिंस एडवर्ड आइलेंड चुप तेरा हजार साल दी फीस है गी है बैचलर दी और चार साल दी फिस 52,000 डॉलर है मेरे साव नाल बहुत ही अफोर्डेबल बैचलर स्टडी से गी है उनिवर्सटी फ्रिंस ए सलनाना डिपेंड करता है कि तुस्त मेरे कॉलिच जा रहे हो कि लोकेशन ते जा रहे हो फूरे सा दी देनी मैं प्रैफर करांगा क्यूंकि कुछ स्टूडेंट कहने करनें चैने इंकि यहां पर पूरे साल दी प्रैफर करांगे पहलना सी जी आई सी पैसे पाने 10,000,-200 पैसे वीजा लगदन तो पहलना देने पेंदे हैं क्योंकि मैं कुछ आड़ देख दा और मैंनों कई पर ही लगदा कि यह क्यों मिसगाइड किता जा रहे है स्टूरेंट नों कि सारे पैसे वीजा लगदन तो बाद which is not at all possible क्योंकि Canada चे जड़ी फीर सीट है उनिवरस्टी दी या कॉलेज दी ओ ना लगदी है जी आईसी दे पैसे पहलना देने पहन दे हैं बैसी फीस पहलना देने पहन दी है फिंगर प्रिंट पहलना देने पहन दे है और मेडिकल पहलना कराना पहनता है फिर ही तोड़ी फ स्टेटमेंट है इंकम टैक्स रिटर्न है गी है पेरेंट्स दियां वो तुसी अपने नाल लेके जाओ क्योंकि खास करके जड़े स्टूट्स क्यूबेक पहुंच रहे हैं और कुछ हो थे कि इद्धानी सुनन्च भी आया कि स्टूट्स क्लासा नहीं लगा रहे हैं कॉले है कि बहुत सारे बैनिफिट बच्चा नो उता है मिर रहे हैं जाना चाहांगी कि की बैनिफिट होंगे जड़े बचे हों क्यूबेक दली अपलाई करंगे कितना किते पर फाइल थोड़े जे वीक पर फाइल वाले बच्चे नो इन्वाइड करेगा क्यूबेक सी वीक पर अपना स्टूडेंट वीजा अपलाई करो वीक पर फाइल नहीं है कि तुसी किसे भी परसेंटेज नाल अपलाई कर सकते हो किसी तरह में तुसी अपलाई कर सकते हो वीजा उन्ना प्रफाइल लगेगा कि जेडियां प्रफाइल लिजिबल होन गया ओवरॉल 50% मार्ट होने जरूरी है ओवरॉल 6 मैंड होने जरूरी है पूरे साल दी फीस पर नहीं जरूरी है जी इसी एकाउंट खुलना जरूरी है किसी तरह में तुसी अपना कानडा स्टूरेंट वीजा अपलाई करना चाहें चाहें ओप्रविंस कोई भी होए जरे स्टूरेंट के लिजिबल कर रहे है और जरूरी स्थे प्रोवल तो बाद ही तटी वीजा लिफाइल लगे दिया प्रोसेसिंग है गया ओए तिन तो चा काट देने पेहने के या मेरी फीस काट है गी है तो जेड़े इद्धाने कॉलेजिस है गी है हमें अनुन कागा कि जिड़ा ओधा आउटकम हुएगा ओभी उद्धादा ही होएगा कि जिड़े तुसी स्टडीज कीती है वो दा क्रेडिट ट्रांसफर नहीं होएगा कालू सप सब्सक्राइब करांगे सरकारी कॉलेज पड़ाई गरांगे ओधा आउटकम बैटर होएगा रादर ने असी किसे प्राइवेट कॉलेज पड़ाई करांगे तो बिलकुल जी अच्छा सार हों जेकर गाल की जावे सोपी बहुत ज्यादा मैटर कर दी कि बच्चा ने खुद अमबैसी ऑफिसर दे सामने नहीं जाना हूं दा इक एसोपी रेडी करके उनना दी पेजी जान दी है मेरे सारे स्टूडेंट लिखन तो बहुत ही जादा दर दे है और कोशिश कर दे हैं कि जे कंसल्टेंट असी हायर किता था कंसल्टेंट ही सोपी बना के दे कंसल्टेंट तुसी गाइड ले सकते हो कंसल्टेंट तक की की पोइंट्स तुसी एस सोपी लिखने हैं जोसे तुसी की सोच के अपना कैनडा वीज़ा आउटकम की आएगा जड़ियां गलना है गी है तुसी आपने बारे जो दो लिखना है गा यह जे तुसी गोगि SOP पर्सनल इक Statement होनदी है तुह उन्हों की केने ने यह स्टेटमेंट अफ पर्पस एक बंदेदा पर्सनल स्टेटमेंट ऑफ पर्पस हुनदा है तुह जे तुसी कांगा कि कंसल्टन्ट दे सिर्थे 100% चाड़ दांगी तो उद्दा दी उरिजिनालिटी नहीं निकलेगी नो डाउट सारे कंसल्टन्ट हेल्प कर दें हैं सारे नूँ एसोपी लिखन पर मेरी एडवाइज एही देगी कि स्टूडेंट से की औरिजनल स्वी लिखन आप वीज आफिसर नहीं न लगए कि सारी एसोपी इककोजी आगी हैं और सारे यहां इक को पैटन चे लिखिया हुई है क्योंकि सारे स्टूडेंट आइलेट्स करके ही अपना कैनेड़ा स्टूडेंट वीजा अपलाई कर रहे हैं सारे रिटन टेस्ट देता है तो सारे की पॉइंट्स जरूर नोट कर सकते हैं कि से लिखना मैंनु बट कि कि हांगा कि हर स्टूडेंट एक स्टूडेंट अपने आप लिखे ताव वीजा रिजल्ट होर बेटर हो नहीं था की करने हो जाना कि वीजा आफसे केंदा कि इस प्लाइगरिजम की सारी हां सिमिलर इस ओपी यह पर यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब नहीं मिलेगा उसे करके में शेयर विच रिफ्यूजल रेट हाई हो जानता है और चोटे सिटीज है उथे वीजा सक्सेस रेट बहुत हाई होंता है यह सारे स्टूदेंट्स देखना चाहिए है कि मेरा इलिजिबिल्टी किते बन दी है मैं केड़े कॉलेज अपलाए करना और मेरा वीजा किते लाग सकता है ना कि सिरफ मैं अपने रिष्टेदार को जाके रहना है या अपने फ्रेंड को जाना है जिए वीजा रफ्यूज हो अपना मुराल डाउन ना करो पिलको जाना है या अपना मुराल डाउन ना करो पिलको कोई सेकंड टाइम तर्ड टाइम फोस ताइम वीजा लाकना असेस्मेंट कि जा इगे ताइगा कि तुस्ता को बढ़ जुकिल नहीं कर और जुकुन को जबाएगा कि कॉलेज चेंज करना तक पैंगा को मना उस्ताइब करनाद आप सब्सक्राइब को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और जेड़े भी रिफ्यूज हो चुके ने स्टूरेंट वो साथे नीरेस्ट आफिस पॉंचन मोगा जलंदर लुद्याना अम्रिसर चंडीगड मोहाली अपने सारे डॉकुमेंट से लेके आण रिफ्यूजल लेटर नाल लेके आण देख्या जाएगा क यह रिफ्यूजल लेटर चीजन है यह रिजन स्पैसिफाइब नहीं होएगा तब केप्स नोट अप्लाए किते जानगे कि इंटरनल जरी एक रिपोर्ट आ दीए कि की रिजन हुंदा है रिफ्यूजल दा उप्लाए किते जानगे और उप्लाए करन तो पाता डवीजा सक् से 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 एप्लाए करना तो फीज मंगान दी कोई जूरत नहीं है कि सीम कालेच चे बाए कर देता जाएगा और यहां लगेगा कालेच चेंज करना है तो तुसी अपना कॉलेच चेंज कर सकते हो तो सब्सक्राइब दीजिए इस गाले करीं गी जीए सी नो बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है दुजी वारी तीजी वारी चोथी वारी भी वीजा लाग साकता है साथे कुल बहुत सारे स्टूनेंट्स है गया है जिना दा छे-छे वारी रिफ्यूजल तो बाद भी वीजा लग गया बिल्कुल जी कैनेडर नो लाके गल हो रही है छी आई होप के नंबर तुसी नोट कर ले हों के आफिस ब्रांच ओफिस वी काफी जगा ते हागे ने चंडीगर देविच में ओफिस हैगा होप के जिते तुसी रहने हो आसपास जरूर तो हनो जड़ा में सिटी देविच ओफ कोल जाके कांसलिंग लो फिर जो तो हनो बेस्ट लगता हैगा तुसी अप्लाई करो ना यूट्यूब चानल ते जाके देखो ना दा फेस्बूक पेज जड़े आस ते ताइम विच हर कंपनी दा बढ़िया हूं दो ते जाके देखो किनने एक वीजा आरे ने किनने पर फा जरूरी हैगा है कितना जिवेंट लाटों पेसी कोर्स होना जरूरी है जहेदे विच तुसी पढ़ाई करना चांदेब रेलिवेंशी जरूर है कुछ कोर्सी जिद्धा ने हुने जिन्ना दी र рад इक्रमेंट सिर्फ इंग्लिश हैगि है तो दे विच नौन मेडिकल सुणि चांदे हो जाके तो ओधो जादा ज़रूरी है क्योंकि सब्सक्राइब कोशिश कर दें कि साथे को स्टूडेंट आंदे हैं कि सानु मोटिफ पावर टेक्टिशन देदो पावर इंजिनरिंग देदो श्रीजन में सब्सक्राइब करदें चांदे साथा करना ज्याद छथे चे तुर्डवाुआ रोलौनית करना है जब तो इस सारी चीज देखने पर दियां जदो कि स्टूरेंट साथे ऑफिस चे विजट कर दा है असे सब्सक्राइब कर देखने जा सकते हैं दूज्जे पाथ से कुछ ग्रैजुएट स्टूरेंट्स हों देखने जा सकते हैं इक्सपीरियंस है उन्हें पांसाल नौकरी कि स्टूरेंट्स जॉब एक्सपीरियंस दे बेशते पंदरा साल वी साल दे एक्सपीरियंस दे बेशते भी मास्टर्स करन जा सकते हैं कैनड़ा कोई प्रॉब्लम नहीं है गी ग्राजुएशन तो बाद 15 यर्स 20 यर्स दा विदानों एक्सपीरियंस है गया यू कैन कुछ कॉलेजिस एक्सेप्ट करने और पांच साल दे गैप देनाल प्रोपर रीजन देनाल की तुसी की कीता है पांच साल दे स्टूर्स कोई एंजिधिनरिंग था एंट्रेंस एकजाम देता कोई अधिकल देग्जाम देता तो और प्रूफ सोन गयो तर दे क्लियर नहीं ह तो उनना बेसिस थे विता डियादमिशन हो सकती है जी अच्छे सरे एग गाप देवेच मालों कि किसे ने जॉब किती दासाल दा गाप है गा फर एक्जमपल उने जॉब किती पर उख जॉब उधी स्टडी दे अकॉर्डिंग नहीं सीगी ताम यह जॉस्टिफिकेशन चाल बिल्कुछे को तुसी सब्सक्राइब करें इंजिनरीग यह जॉब कर देठाम बिजनस धे रिलेटेड जॉब कर देठाम कोई प्रॉब्लम नहीं है जूपन दूपर तुसी ब्यपटिटी पर सेल्जन मार्केटिग चीओ रॉब किती और अग्गे दुसीर मार्केटिंग करना चाहन देगो, MA, Business Management करना चाहन देगो, तो ओदेच रेलेवेंसी बन जन दी है, पर जोब तुसी किती है, और सारा कुछ सही है गा, सही तंग ना तुसी जॉब किती है, तो विजफ शुच कोई आपना वीज़ा प्लाइ कर सकते हूं, अच्छा सर, हुन जड़े बच्चा ने जाना हैगा, चाहीं मई इन ठेक दी गाल कर दिया, चाहीं सब्दंबर इन ठेक दी गाल कर दिया, ससकैचवन विच ससकाटून, रजाइना सेटी विच उनिवस्टी और ससकैचवन पॉल टेकनिक, प्योंकि ससकैचवन ये बहुत ही वधिया प्रविन्स है गाल की जाये, और ससकैचवन विच सैटल्मेंट बहुत असान है गिए, जड़े स्टूरेंट पढ़न जानते हैं, तो नो एकवर ही कवांगा कि जरूर चूज करना स्केच्छन पॉलिटेखनीक चूज करना अलबर्टा विच एड्मिंटन शहर विच काफी ज्यादा स्टूडेंट्स रणा चाहन दे हैं नौर्पवेस्ट नियाँ कुछ सीटा अवेलेबल ही तूसी अपलाए कर सकते तूर अप्रोंजविक प्रविंस्विक प्रविंस जड़ा की अटलांटी पाइलेट प्रोग्रम ते अंदर आ जएपने नबिसी तूसी ऊप्लाएविक कंणे स्सटूर ब्रोंजविक सब्सक्राइब करें लिस्ट बहुत ज्यादा कि बहुत ज्यादा लंबी है मेरे को बहुत साथे को सारे प्रोड देन प्लस उनिवर्स्टी जाना चांदें और दोसी रेखो कि फ्यूचर कित्वधिया होएगा ना की प्रेजन्ट क्योंकि सपोस आईडी रेट से सारे ही स्टूडेंट जें उन्टारियो प्रोडेंसी में ट्रॉंटो नुचूज करने तो फ्यूचर चासी प्यार प्लाए करांग और अपनी प्यार उत्थे पलाए कर दे हैं तो क्यों ना यह सारा प्रोसेस नो वाइड करके असी पहला ही एद्दम प्रोविंस ले लिए जित्थे साथी सेटलमेंट असान होए फिर उस बाद नौर्थ आइलेंड कॉलेज ब्रिटिश कोलंबिया विज कूट ने शैर है ग स्कॉलर्शिप स्कीम है स्टूडेंट्स वास्ते तुसी ओदिच पढ़न जा सकते हो उसलाब कॉंतलम पॉलिटेक्निक उनिवर्सिटी सरी विच जड़ी की फेवरेट डेस्टिनेशन स्टूडेंट्स विच सप्टेंबर इंटेगरिया सीट्स अवेलेबल है तुसी ओदे इंटेक्स मैं और सब्सक्राइब जल्दी अपना मान बनाओ यह तुसी आइलेट्स कीती हो यह साथे नीरस्ट ऑफिस च पहुंचो प्रॉपर असेस्मेंट करके तुसी अपना केस बलाएगा सब्सक्राइब जो भी इस ताइम दा तो हड़ा परफाइल हैगा पांचो जी शायुक्त नसीग ही तुहरए होंगे फ्लैश्ट वह रहेने कि टे किते हैगे ने मंबर तुहरए को लागें जरूर अपने डॉकमेंट्स नो लाके पांचो ते ईधी हो चैनादा सपना जरूर सकार होईगा चैनाडा इनी बलके जेकर किसे और कंट्री दिए जाना चाने त कामी तुसी लाइन बांक इमिग्रेशन दे ओफस दे विच आक एक प्रॉपर जानकरी जडिया वो ले सकते हो तो थैंक इसे दिनार मैंनु प्रीशन वीडियो इचासर तक ले शो दे विच होर बहुत सारी जानकरी लेके हुआ के हासर सशेकार अधाम नुशकार सश्चिकाल जी प्रोडाम देख रे सारे दर्शका निगास वागता जी जेकर तुसी भी इमिग्रेशन सलाकार हो या बीजा एक्सपर्ट हो तुसी भी साधे शोदे बिच पार्टी स्पेट करना चांदे हो तरसा नूग कॉल कर सकते हो नूबर है 99144 00369 नूबर एक वार फिर तो नोट कर लो ने इन वेक्स विच ताली 00307